आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? A nuclide which lies above the zone of stability is likely to emit. इसमें ब्लैंक हमें फिल करना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोला गया कि कोई ऐसी न्यूक्लियस nuclide हो जो कि जोन ऑफ स्टेबिलिटी से अबोव लाई कर रही है, जोन ऑफ स्टेबिलिटी से अबोव लाई कर रही है, उसको हमें ये बताना है कि वो क्या एमिट करेगी, मतलब किस टाइप की पार्टिकल्स को वो एमिट करेगी, ठीक है ना। तो जोन ऑफ स्टेबिलिटी से जो अबोव न्यूक्लियसेस होते हैं वो उनमें क्या खास बात होती है, उनका neutron to proton ratio high होता है। न्यूट्रॉन को मैं एन से लिख रहा हूँ, प्रोटॉन को पी से लिख रहा हूँ, ठीक है ना। एन बाई पी क्या होता है उनका बहुत ही ज़्यादा होता है, इसीलिए वो उनका जो स्टेबिलिटी लेवल है वो ज़्यादा होता है, वो जोन ऑफ स्टेबिलिटी से अबोव एग्जिस्ट करती हैं, ठीक है ना। तो जब उनका N by P ratio high है, इसका मतलब क्या है, उनके पास न्यूट्रॉन्स बहुत ही ज़्यादा है। तो their nucleus nucleus contains too many too many neutrons, मतलब जब यहाँ पर न्यूट्रॉन्स की संख्या प्रोटॉन्स के कंपैरिजन में बहुत ही ज़्यादा होगी तो सब कुछ डिपेंड न्यूट्रॉन पर करेगा कि क्या एमिट होने वाला है ना। तो न्यूट्रॉन क्या होता है, जीरो एन वन, मतलब न्यूट्रॉन का एटॉमिक नंबर की अगर हम बात करें तो जीरो होता है और मास नंबर वन। इसको हम कैसे समझ सकते हैं, देखो जो एटॉमिक नंबर होता है और मास नंबर होता है, तो मास नंबर में से मतलब ए में से जब हम एटॉमिक नंबर घटा देते हैं तो वो किसकी संख्या आ जाती है, न्यूट्रॉन्स की, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स। तो ये वेरीफाई हो गया यहाँ पर, जब हम एक में से जीरो घटाएंगे तो वन आएगा, इसका मतलब ये जो है ये एक न्यूट्रॉन है, जीरो एन वन, ठीक है। और जेड क्या होता है, नंबर ऑफ प्रोटॉन, और ये जीरो है, तो एक न्यूट्रॉन है इसलिए प्रोटॉन कितने हो गए, जीरो और न्यूट्रॉन वन, तो ये जीरो एन वन इसलिए लिखा जाता है। अब ये किस टाइप से आ, हमारा एग्जिस्ट करता है, जब न्यूट्रॉन होता है जीरो एन वन तो ये डीके होता है वन एच वन और एक इलेक्ट्रॉन में, है ना, जिसका एटॉमिक नंबर माना जाता है minus one, mass number zero. जब इनको हम आ, कैसे ऐड कर सकते हैं, देखो टोटल मास नंबर कितना है, इधर वन था और इधर वन प्लस जीरो वन, यहाँ पर एटॉमिक नंबर जीरो था ना, तो यहाँ वन हाइड्रोजन और माइनस वन ये इलेक्ट्रॉन, इन दोनों को जोड़ेंगे तो जीरो ही आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, एक न्यूट्रॉन किस किन दो पार्ट्स में टूट रहा है, वन एच वन और minus one E zero. Simple सी बात है। तो यहाँ पर पार्टिकल किस टाइप का निकला, नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन जो होता है माइनस वन ई ज़ीरो है ना? तो इसे क्या बोलते हैं गाइस हम बीटा पार्टिकल बोलते हैं। बीटा पार्टिकल याद तो हम सीधा भी रख सकते हैं इसका आंसर कि जो जोन ऑफ़ स्टेबिलिटी से अबोव जो हमारे न्यूक्लियस हैं, वो क्या एमिट करते हैं? बीटा पार्टिकल लेकिन फिर भी हमें पता होना चाहिए कि वो क्यों एमिट करते हैं तो उसका प्रोसीजर ये है जो हमने यहाँ पर डिस्कस किया है। ठीक है? Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।